अगर आपने लीवर का टेस्ट कराया है तो SGPT या तो आपका बढ़ा हुआ है और या फिर अगर normal range में नहीं है तो आप टेंशन में होंगे। आज इस वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे कि SGPT क्या है, SGPT क्यों कराया जाता है, SGPT अगर बढ़ा हुआ है तो किन-किन बीमारियों की वजह से वो बढ़ा हुआ है और कौन-कौन सी डिजीज़ कंडीशंस में वो बढ़ा रह सकता है। अंत में इसकी एक नॉर्मल वैल्यू जानेंगे और इसके बारे में थोड़ा और जानकारी लेंगे। सबसे पहले SGPT है क्या? देखिए, हमारा जो शरीर है ना वो लीवर पर बहुत डिपेंडेंट है। लीवर हमारे पाचन क्रिया को मजबूत करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। गंदे केमिकल्स अगर हमारे शरीर में आ रहे हैं तो लीवर उन केमिकल्स को बाहर निकालने में बहुत मददगार है। लीवर एक एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज उसकी होती है, मतलब टॉक्सिक को शरीर से बाहर निकालने का काम लीवर कर रहा है। बहुत सारे डाइजेशन में लीवर हेल्प कर रहा है क्योंकि वो एक जूस प्रोड्यूस करता है। बहुत सारे विटामिन, मिनरल्स, क्लोटिंग फैक्टर्स, बहुत सारे काम जो है वो लीवर करता है। तो एक काम तो लीवर क्या हो गया मेटाबॉलिज्म करने का, और दूसरा काम क्या हो गया एक्सक्रीशन का, गंदगी को बाहर निकालने का। कई बार इस लीवर में कुछ ना कुछ दिक्कत हो जाती है, जैसे कि कई बार लीवर जो है वो कुछ एक छोटी-छोटी कोशिकाओं से मिलके बना है जिसे हम बोलते हैं हिपैटोसाइट्स। हिपैटोसाइट्स मतलब लीवर की ऐसी छोटी-छोटी कोशिकाएं जो सारा फंक्शन लीवर का संभालती हैं। अब लीवर का फंक्शन सही तरह से होना हमारे शरीर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके लिए हिपैटोसाइट्स का अच्छा काम करना भी बहुत ज़रूरी है। अगर हमारे शरीर में हिपैटोसाइट्स टूटने लग जाए तो वो एक एंजाइम को रिलीज करते हैं, जिस एंजाइम को हम बोलते हैं SGPT। देखिए, जब भी हिपैटोसाइट्स टूटते हैं तो दो एंजाइम यूजुअली वो रिलीज करते हैं, एक SGOT और दूसरा SGPT। SGOT और SGPT enzymes तभी रिलीज होंगे जब आपके लीवर में कुछ जो सेल्स हैं वो टूटने लगेंगी। ये बहुत स्पेसिफिक टेस्ट है। स्पेसिफिक का मतलब अगर आपके लीवर में कोई प्राइमरी कोई भी डिजीज हो गई है तो सबसे पहले हम LFT में SGPT को ज़रूर देखते हैं, क्योंकि यह ये दर्शाता है कि आपके लीवर में कुछ इंजरी हुई है, आपके हिपैटोसाइट्स उसकी वजह से टूट रहे हैं और इसकी वजह से आपका जो लीवर है उसका फंक्शन प्रॉब्लम में है। आपको जानने की ज़रूरत है कि SGPT आपके शरीर में कब बढ़ेगा या लीवर के जो एंजाइम्स हैं वो ब्लड में क्यों रिलीज हो रहे हैं, कौन-कौन सी बीमारी की वजह से वो हो रहे हैं। तो शुरुआत करते हैं पहली बीमारी से जो ऐसा है कि आप इसे कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे कि टॉक्सिन मटेरियल्स। अगर आप अल्कोहल लेते हैं तो उसकी वजह से आपका जो लीवर है वो बहुत डैमेज हो रहा है। लीवर में जो सेल्स हैं अगर वो डैमेज होएंगे तो आपकी बॉडी से SGOT, SGPT release होगा।
तो अगर आप अल्कोहल लेते हैं या कोई भी टॉक्सिक मटेरियल ले रहे हैं उसकी वजह से आपको ये दिक्कत हो सकती है। दूसरा, आप अगर एंटी ट्यूबरकुलोसिस ड्रग ले रहे हैं, मतलब ऐसे ड्रग्स जो TB के दौरान लिए जाते हैं, उस वजह से आपके जो सेल्स हैं वो टूटने लगते हैं लीवर के और लीवर का फंक्शन जो है वो ख़राब होने लगता है। तो ऐसे टाइम पर आपको लीवर को अच्छा रखने के लिए एक डाइट फॉलो करनी है और उसके बारे में ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुकी हूँ। थर्ड, आपको ध्यान रखना है कि अगर आप non steroidal anti inflammatory drugs लेते हैं, इसका मतलब है कि आप कोई भी ऐसा ड्रग ले रहे हैं जिसकी वजह से लीवर डैमेज हो सकता है, जैसे कि पेन किलर्स। जब भी आप बहुत ज़्यादा पेन किलर्स लेते हैं तब आपका जो हिपैटोसाइट्स हैं वो डैमेज होने लगते हैं। आप पैरासीटामॉल भी ले रहे हैं और वो बिन किसी बात के लिए ले रहे हैं, मतलब आपको थोड़ी सी भी प्रॉब्लम होने लगी, हम एक पैरासीटामॉल खा लेते हैं, थोड़ा सा भी कुछ इशू हुआ आपने पेन किलर खा लिया। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आप अपने लीवर को डैमेज कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपका SGPT बढ़ा हुआ आ सकता है। दूसरी कंडीशन, कभी भी आपके शरीर में हाइपोटेंशन हो रही है, मतलब आपका जो लीवर है उसको अच्छे से ब्लड सप्लाई नहीं मिल रही है, ऐसे टाइम पर हिपैटोसाइट्स टूटने लगेंगे, आपके लीवर के जो सेल्स हैं वो टूट रहे हैं और इस वजह से भी क्या होगा कि प्रोबेबली SGPT रेज्ड आएगा। अगर आप कार्डियक फेलियर की तरफ जा रहे हैं, मतलब आपके जो हार्ट है उसके अंदर फेलियर हो गया, मतलब right right side of heart आपका अच्छे से काम नहीं कर रहा है और आपका जो ब्लड प्रेशर है वो अच्छे से मेंटेन्ड नहीं है, ऐसे समय पर भी SGPT रेज्ड आता है। कोई भी अक्यूट बीमारी अगर आपके लीवर से रिलेटेड है, जैसे कि हेपेटाइटिस, वायरल हेपेटाइटिस, इसके अंदर क्या आता है, आपके लीवर में सूजन आ जाती है और उस वजह से भी आपका SGPT रेज्ड हो सकता है। अक्यूट कंडीशंस में एक अच्छा मार्कर SGPT को माना गया है रेदर देन SGOT। क्यों? क्योंकि SGOT बहुत एक ऐसा एंजाइम है जो लीवर के अलावा बहुत सारे डिफरेंट ऑर्गन्स और टिश्यूज में मिल सकता है, लेकिन SGPT जो है ये सिर्फ लीवर में मिलता है ज़्यादातर और इसलिए ये स्पेसिफिक टेस्ट बोला जाता है। अब क्या है कि यूजुअली कभी भी आपके हिपैटोसाइट से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम हो रही है, सेल इंजरी हो रही है, इसलिए मैंने आपको बताया SGPT बढ़ा होता है। लेकिन अगर आपको गॉल ब्लैडर स्टोन है और अगर आपके गॉल ब्लैडर में स्टोन है और उस वजह से आपका जो लीवर है या फिर आपका जो आ, आपका जो डक्ट, बाइल डक्ट है या फिर आपके जो पूरा जो बाइल ट्री है अगर वो अच्छे से फंक्शन नहीं कर पा रहा है, वहाँ पे स्टोन फंसे हुए हैं, ऐसे समय पर भी आपका SGPT रेज्ड हो सकता है और वो हज़ार तक भी पहुंच सकता है।
वन थाउजेंड तक अगर वो पहुंच गया है और आपको बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है राइट साइड में, आपको कमर में दर्द जा रहा है, वो बहुत ज़्यादा आपको उल्टी आ रही है, उसके साथ में खाना नहीं पच रहा है, ऐसे समय पे अगर आपने SGPT कराया और अगर वो रेज्ड आ रहा है तो इसका मतलब है कि कुछ ब्लॉकेज हो गई है और उस ब्लॉकेज की वजह से आपका SGPT रेज्ड आ रहा है। तो हम ऐसे ज़रूर बोल सकते हैं कि अगर आपको अक्यूट गॉल स्टोन पेन है और अगर आपका SGPT 1000 से लेकर 2000 के लगभग बढ़ गया है तो ऐसे टाइम पर प्रोबेबली आपको प्रॉब्लम बढ़ चुकी है, आपको बहुत अच्छा सॉल्यूशन या तो आपको सर्जरी करानी है या अच्छे से मेडिकेशंस लेनी है, आप सिर्फ पेन किलर्स पर डिपेंडेंट नहीं रह सकते हैं। देखिए, ऐसे कुछ एंटी सीजर्स या एंटी डिप्रेसेंट ड्रग होते हैं। देखिए, जब भी कोई एपिलेप्सी की प्रॉब्लम आती है जिसके अंदर आपको मिर्गी के दौरे, जिसे आप नॉर्मल भाषा में बोल सकते हैं, ऐसे कंडीशन में आप डिप्रेशन में बहुत ज़्यादा हैं, ऐसे टाइम पर काफ़ी बार स्टेरॉइड्स या फिर कुछ ऐसे ड्रग्स दिए जाते हैं जो लीवर को इंजर्ड कर सकते हैं। ऐसे टाइम पे भी SGPT रेज जाता है। देखिए, एक तो ना सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये है कि हम ये समझने लग जाते हैं कि थोड़ा भी SGPT रेज आ रहा है तो बहुत गलत बात है। नहीं, ऐसा नहीं है। इसकी नॉर्मल वैल्यूज़ जो होती है उससे अगर थोड़ा बहुत डिफरेंस आ रहा है तो प्रोबेबली हो सकता है कि किसी अक्यूट वजह से आपको वैसा हो रहा हो। अगर इसकी नॉर्मल वैल्यू की बात करें तो 10 टू 50 IU पर लीटर आपको ये हो सकता है, नॉर्मल होता है। अगर 300 तक ये बढ़ा हुआ है तो ये नॉन सिग्निफिकेंट है, ये किसी भी बीमारी की वजह से बढ़ रहा है। लेकिन अगर ये 300 से ज़्यादा है तो आपको टेंशन लेने की बात है और आप कुछ भी है उससे आप उससे रिलेटेड अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। देखिए, कभी भी जॉन्डिस जब होता है, जॉन्डिस एक ऐसा क्लिनिकल कंडीशन है, मतलब एक साइन है। अगर आपको जॉन्डिस हो गया है ऐसे समय पर भी अगर आपके हिपैटोसाइट्स डैमेज हो रहे हैं, ऐसे समय पर भी आपको प्रोबेबली SGPT रेज्ड हो सकता है। अगर आपका SGPT बढ़ा हुआ है तो उस ये एक स्पेसिफिक टेस्ट है, प्राइमरीली टेस्ट है जो कि आपको लीवर रिलेटेड डिजीज इंडिकेट कर रहा है। SGOT और SGPT का जो रेशो होता है उससे हम ये पता लगाते हैं कि आपका फैटी लीवर की दिक्कत तो नहीं हो रही है। तो SGOT और SGPT का जो रेशो है अगर वो दो से ज़्यादा है, ठीक है, तो प्रोबेबली पॉसिबल है कि आपको नॉन अल्कोहलिक फैटी लीवर की डिजीज या हेपेटाइटिस हो गया है। देखिए, ये सब तो छोटे-छोटे इंडिकेशंस हैं कि आपको ये बीमारी हो सकती है या वो हो सकती है, लेकिन आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें कोई भी दवाई लेने से पहले या खुद कुछ भी अज्यूम करने से पहले, ताकि आप किसी भी प्रॉब्लम में ना फंसें। अगर आपको हेल्थ रिलेटेड कुछ और जानकारियाँ चाहिए और आप हेल्थ रिलेटेड स्टफ जानने में इंटरेस्टेड हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और नए वीडियोस देख सकते हैं। धन्यवाद।